फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F fifteen Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फोन की slow charging की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहला काम आपको ये करना है कि आपके फोन में फाइल का ऐप होता है, इस फाइल का ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप पे टैप करना है। इस वाले पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है, ठीक है ना। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको देखिए कुछ बातों का ध्यान रखना है। जब भी फोन को चार्ज करेंगे ना, हमेशा अपने फोन के साथ वाला चार्जर आपको यूज करना है। कभी कभार ऐसा होता है हम दूसरे फोन का चार्जर यूज कर लेते हैं, जिससे हमारा फोन स्लो चार्ज होता है। देखिए दूसरे फोन के चार्जर के यूज करने से हमारा फोन चार्ज होता तो है, लेकिन स्लो चार्ज होता है, क्योंकि देखिए दूसरे फोन का चार्जर हमारे फोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना है। ये भी ध्यान रखनी है एक बात कि आप अपने फोन को जब भी चार्जिंग पर लगाएंगे तो फोन को चार्जिंग पर लगा के इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है। छोटी छोटी बातें ध्यान में रखनी है। अगला काम ये करना है, आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे ऑप्शन शो होता है फैक्ट्री डेटा रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन का जो डेटा है ना उसका बैकअप ले लीजिए अपने फोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। दो काम पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है ना। तो मेरे बताए हुए प्रोसेस से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए सब आपको है ना अपने फोन के सर्विस सेंटर में चले जाना है। सर्विस सेंटर में जाके अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसके कारण आपका फोन स्लो चार्ज हो रहा है। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए, ठीक है।